अच्छा गुरुजी, एक सबके दिमाग में चलत हमेशा जो पर्चा बन कैसे जाए, जैसे कोई आदमी आ रहा हो उनको आप जानत भी नहीं है, उनके बारे में पतो कैसे जाए, ऐसी कौन सी विद्या है? बीच बीच में जिन भी गुरुजी के पास, जिन भी साधु संतन के पास जा सिद्धि है, बीच बीच में अचानक जे लोग गायब हो जात या दरबार के कुछ घंटे के पहले या उस रात या उस दिन में कोई अनुष्ठान वगैरह करना, ये पर्चा गलत निकल आया तो इसमें हमारी या प्रभु की थोड़ी सी वो हो सकती है, ऐसी चिंता भी रहती है। इस विद्या में कहीं ना कहीं पीरवानी का भी उपयोग होता है, जिसे हम मुस्लिम विद्या कहते हैं, उसका भी कहीं यूज होता है, कुछ लोग करते हैं। इसमें कितनी सच तो ये परमानेंट चौबीसों घंटा ये करंट मिलता है, ये नेटवर्क मिलता है, या सिर्फ दिव्य दरबार के Bageshwar Dham Sarkar के कृपा पात्र और हाथीवान महाराज के कृपा पात्र, उनमें और आप में कितना पर्चा बनाने में अंतर है या कोई नहीं? महाराज जी का आदमी निकला फिर वो ही खड़ा कर रहा, ये भी हो सकता है, लोग ये भी कहें कि कहाँ आपका दिव्य दरबार लगने वाला है झांसी में, कितने दिन का लगेगा क्या? नमस्कार भैया, राम राम। हम हैं आशुतोष नायक और आप देख रहे हैं Bundeli Varta। बुंदेली वार्ता के चैनल पे आप लोगों ने ई के पहले भी बिलात साधु संतन के इंटरव्यू देखे हुए हैं। कछु दिना पहले हमने पंटोखर धाम सरकार के गुरुजी को एक इंटरव्यू करो तो फिर कछु दिना उके और पहले एक ढोंगी बाबा को भी इंटरव्यू करो तो वो भी खूब देखो, एक मिलियन लोगों ने देखो। आज हमारे संगे एक ऐसे गुरुजी हैं जो हूबहू Bageshwar Dham जो सरकार के पीठाधीश्वर हैं धीरेन्द्र शास्त्री, सेम उन्हीं की तरीका से पर्चा बनात, लोगन को बतात, उतने की सटीक तरीका से बतात। हम लोगों ने कई दरबार देखे और आज उन दरबारन को देखने के बाद हमने समय मांगो गुरुजी से कि गुरुजी से समझे तनक कैसे लगातार ऐसे कई नाम सामने आ जा रहे हैं, लगातार ऐसे कई पीठाधीश्वर सामने आ रहे हैं, कई संत सामने आ रहे हैं जो पर्चा के जरिए लोगों को बात बतात, उनकी समस्या को निदान करत हैं। सवाल जो खड़ो होते है कि अगर वही पर्चा Bageshwar Dham Sarkar के पीठाधीश्वर धीरेन्द्र शास्त्री बना रहे और वही पर्चा अन्य गुरुजी बना रहे या अन्य संत महात्मा बना रहे, तो फिर जो पब्लिसिटी है उनमें इतना भारी अंतर का है? चीज़ वही है, विद्या वही है, तो फिर पब्लिसिटी में अंतर जो का आ रहा हो, इको लेके हम गुरुजी से पूछें का गुरुजी सबसे पहले तो जो ही है विद्या एक ही नज़र आत, सब लोग पर्चा बनात, कोनो के पास कम संसाधन है, कोनो के पास ज़्यादा है, कोनो के पास कम पब्लिसिटी है, कोनो के पास ज़्यादा है, इको कैसे देखत आप लोग?
सर्वप्रथम <clears throat> बुंदेली वार्ता के सभी भगवत प्रेमी भक्तों को जय सिया राम, जय नाथेश्वर धाम, जय बालाजी सरकार की। देखिए, आप सभी को हम बता दें, जो भी दिव्य दरबार अभी इस भारत देश में इस सृष्टि पर ये ऋषि मुनियों की परंपरा के अनुसार ही चले आ रहे हैं दिव्य दरबार, लेकिन जो भी दिव्य दरबार हैं अपनी अपनी जगह एक सम्माननीय दृष्टि से अपन देखते हैं, जैसे कि हमारे परम पूज्य श्री गुरुदेव भगवान पंडोखर धाम सरकार, हाथीवान सरकार के जो कृपा पात्र हैं, हमारे ऊपर भी उनकी कृपा एवं हमारे ब्रह्मदेव सरकार, बालाजी सरकार की असीम अनुकंपा है। लेकिन जो भी दिव्य दरबार हैं, अगर आप इस बात को जानें, जो भी दिव्य दरबार हैं, समय गति को देखते हुए अपनी अपनी एक नाम पर, ख्याति पर सभी दिव्य दरबार हैं।
हाँ। हाँ।
इसमें इस जितने भी दिव्य दरबार हैं, इनको छोटा और बड़ा तो कह ही नहीं सकते, कोई निसंदेह है, क्योंकि शक्ति सब एक है, बालाजी सरकार सब एक है।
हाँ। हाँ।
हरि व्यापक सर्वत्र समाना, प्रेम ते प्रकट हुई में जाना।
हम्म।
जगत पिता परमात्मा सर्वत्र विद्वान है।
हाँ।
जगत पिता परमात्मा को अगर देखना है, जहाँ आपकी हाँ परमात्मा वहाँ।
हाँ। अच्छा गुरुजी, एक सबके दिमाग में चलत हमेशा जो पर्चा बन कैसे जात, जैसे कोई आदमी आ रहा हो उको आप जानत भी नहीं है, उनके बारे में पतो कैसे जाए, ऐसी कौन सी विद्या है? बहुत सारे लोग चाहत कि अगर हमारे पास ऐसी विद्या होती तो हम भी सबको सब देख लेते। जब विद्या असल में है का, कैसे सेम चीज़ें हम लोग देखत मुगदर जैसो सेम धीरेन्द्र शास्त्री जी लाए रत, सेम आप लाए, सेम पर्चा जैसो बे बनात वैसे ही आप बनात, बे ही चीज़ें लिखत, वही टाइप को एक तरीका से वो होत, कैसे होत, का है असल विद्या क्या है?
लेकिन ये देखिए, दिव्य दरबार है, ये पर्चा है, पर्चा का एक बालाजी सरकार की कृपा के बगैर बन नहीं सकता है।
हाँ।
अगर आप बात करें पूज्य Bageshwar Dham Sarkar धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री जी महाराज, जिनको हम अपना आदर्श और बड़े भाई बड़े भाई तुल्य मानते हैं, आ, लेकिन कृपा पात्र हम पंडोखर धाम सरकार के हैं। एक बात हम आपको बता दें कि Bageshwar Dham Sarkar जो हैं, अगर आपने उनका इंटरव्यू सुना होगा, एक इंटरव्यू में उन्होंने एक बात कही थी कि अगर आपको सत्य कहने की, सत्य सुनने की और सत्य बोलने की आदत अगर आपको आ जाए, क्योंकि बुंदेलखंड में लिखा है, जी को जोन स्वभाव जाए न जी से, जी को जोन स्वभाव जाए न जी से, और नीम न मीठी होए चाहे खाओ गुड़ और घी से। नीम कभी मीठी नहीं हो सकती यार, चाहे गुड़ से खा लो चाहे घी से खा लो। तो मेरा कहना मात्र इतना है, Bageshwar Dham बालाजी सरकार और उनके कृपा पात्र धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री जी से उन्होंने इतना कहा था कि आप अगर सत्य कहने की परिभाषा अगर आपके अंदर आ जाए तो बालाजी सरकार स्वतः कृपा कर देते हैं। इस बात को मैंने माना है, तो मैं भी वही पद चिन्हों पर चल रहा हूँ कि सत्य कहूँगा, जगत पिता परमात्मा स्वयं कृपा करेंगे, जो लिख देंगे वो सत्य होगा।
बीच बीच में जिन भी गुरु जी के पास, जिन भी साधु संतन के पास जा सिद्धि है, बीच बीच में अचानक जे लोग गायब हो जात या जाके लोग हम भी शब्द कह नहीं पा रहे कि बीच बीच में वन की तरफ चले जात, अचानक से जो पब्लिक है, जो जनता है, जो भक्तगण हैं, उनसे दूर चले जात तो अलग भगवान की वो करत उपासना। ऐसा कछु है? आप भी जात के तुम ऐसी जगह?
देखिए, कहते हैं <clears throat> कि Bageshwar Dham बालाजी सरकार या नाथेश्वर धाम बालाजी सरकार, सब कृपा पात्र हैं उनके, पंडोखर धाम सरकार सभी सभी बालाजी सरकार के उपासक हैं।
हाँ। ठीक है।
तो कहते हैं कि जिस प्रकार से अगर अपने जेब में रखे हुए अगर पैसे ख़त्म हो जाएं, एक दृष्टांत से समझें, अगर पैसे ख़त्म हो जाएं तो उनको कमाने के लिए तो जाना पड़ेगा, तभी तो आएगा।
हम्म। हम्म। ठीक है।
ऐसे ही ये शक्तियाँ होती हैं, ये जो स्वतः कृपा होती है बालाजी सरकार की, कहते हैं डेढ़ करोड़, चार करोड़, पंद्रह करोड़, अगर राम नाम का जाप हो जाए तो राम नाम जाप सिद्ध हो जाता है।
हम्म। हम्म।
अगर राम नाम जाप सिद्ध हो जाता है तो राम जी का स्मरण करके आप जो चाहें व्यक्ति को बता सकते हैं, नाम, काम, क्या परेशानी है, सारी चीज़ें।
हम्म।
ये होगा कब? राम नाम का जाप होगा। अगर राम नाम जाप कम पड़ जाता है तो एकांत में जाके आदमी भजन करता है, भजन करेगा फिर वो उसको एनर्जी आ जाएगी, स्वयं फिर, फिर लिखेगा व्यक्ति।
इसी वजह से एकांतवास में जाना पड़ता है।
बस एकांतवास में जाना पड़ता है। एकांतवास में जाओ, रात्रि कालीन जहाँ आपको अच्छा लगे, आत्मसंतुष्टि हो, शांति हो, वहीं पर आप जाएं तो अपना भजन करें। क्योंकि अगर आप भजन नहीं करेंगे तो फिर हमें ऐसा नहीं लगता है कि आपका पर्चा जो आप लिखेंगे या हम लिखें या कोई भी लिखे वो पर्चा सही हो, क्योंकि भजन तो आपको करते ही रहना पड़ेगा। क्योंकि राम नाम अगर सिद्ध हो जाए, हम तो कहते हैं अगर आपको भी राम नाम सिद्ध हो जाए तो आप भी राम नाम सिद्ध करके बालाजी सरकार के कृपा पात्र और उनकी तरह आप हर एक व्यक्ति की समस्या बता सकते हैं। ये सब मेरा मानना है।
दिव्य दरबार लगाने से पहले कोई अनुष्ठान किया जाता है क्या?
अनुष्ठान नहीं किया जाता है, ये स्वतः दिव्य दरबार लगाना का विषय नहीं है कि अगर आप सोचें कि हम दिव्य दरबार लगा लें, लगाने का विषय नहीं है, ये तो स्वतः कृपा का विषय है। अगर कृपा हो जाती है तो आपको लगेगा अगर ये कृपा हुई है तो जन कल्याण तक हमको पहुंचाना चाहिए।
नहीं, जैसे कृपा आ गई, हम पर्चा बनाने लगे, अब नया कहीं दिव्य दरबार लगना है, दो दिन का, चार दिन का, सात दिन का, तो उसके पहले दिव्य दरबार के कुछ घंटे के पहले या उस रात या उस दिन में कोई अनुष्ठान वगैरह करना पड़ता है? मतलब
अनुष्ठान नहीं करना पड़ता है, उस पर रूबरू आदमी आपको एक ही काम करना पड़ेगा कि बालाजी सरकार से आपको जहाँ तक हो जाए तो आप इतना भजन कर लें, इतना भजन कर लें कि बालाजी सरकार की एक झलक आपको दिख जाए, जिससे आप उनसे एक वचन मांग सकें कि हम बालाजी सरकार के चरणों में आप प्रार्थना कर सकें। झलक नहीं भी दिखे तो आपको एक ही नियम आपको समझ में आए कि बालाजी सरकार आप हमें अपने चरणों से जोड़े रखना, क्योंकि आप हमें अपने चरणों से जोड़ लेंगे तो कौन सो काज कठिन जगमाही, जो नहीं होए तात तुम पाही। ऐसा कोई भी काम कठिन नहीं है जो आपसे ना हो सके, आप हमें अपने चरणों से जोड़ लें जिससे हम जन का कल्याण कर सकें।
अच्छा, जब पर्चा लिखते हैं कोई भी गुरुजन, कोई भी संत, तो एक संशय रहता है, चिंता रहती है कि यदि ये पर्चा गलत निकल आया तो इसमें हमारी या प्रभु की थोड़ी सी वो हो सकती है, ऐसी चिंता भी रहती है दिमाग में उस समय?
देखो, उस टाइम पे तो ऐसा लगता है कि जो लिख दिया है वो ही सत्य है, मतलब पर्चे में जो लिख दिया है वही सत्य है।
हम्म।
अब इससे पूछा जाए, ये आपको चिंतित आएगा ही नहीं, क्योंकि चिंता से चतुराई घटे घटे रूप और ज्ञान, चिंता बड़ी अभागनी, चिंता चिता समान। चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, जो कुछ है सब प्रभु के चरणों में समर्पित कर दो। व्यक्ति कहता है, हमारे पंडोखर धाम सरकार कहते हैं कि आप कह रहे हो ऐसा नहीं है और हम कह रहे हैं ऐसा है, नहीं है तो आप फोन कर लो, क्योंकि उनको सत्यता का एक ज्ञात है कि भैया जो हमने लिख दिया वो गलत हो ही नहीं सकता। क्यों नहीं होगा? क्योंकि बालाजी सरकार की कृपा से उन्होंने लिखा है, उन्हीं की कृपा पात्र हम में हम लिख देते हैं, वो सत्य होता है।
गुरुजी एक और सवाल है मेरा, लेकिन उसको अन्यथा ना ले कोई, ना आप ना दर्शक हमारे। इस विद्या में कहीं ना कहीं पीरवानी का भी उपयोग होता है, जिसे हम मुस्लिम विद्या कहते हैं, उसका भी कहीं यूज़ होता है, कुछ लोग करते हैं, इसमें कितनी सच्चाई है?
देखिए, जैसे आप कह रहे हैं कि जो भी संप्रदाय हैं, हम किसी का नाम नहीं लेंगे, जो भी संप्रदाय हैं अपने अपने एक संप्रदाय हैं, अपना अपना एक नियम है, अपना अपने एक पूजा है। हमारे हिंदू धर्म में तैंतीस करोड़ देवी देवता बताए गए हैं। जब तैंतीस करोड़ देवी देवता हमारे हिंदू धर्म में बताए गए हैं तो क्यों ना हम अपने धर्म को छोड़ करके अन्य धर्म को जा जा कर के देखें, क्योंकि अगर हमारे घर में स्वतः हर चीज़ उपलब्ध है तो क्यों हम दूसरे घर में जाकर देखें। यही तो एक गड़बड़ हो जाती है। आजकल व्यक्ति को इस बात से संतुष्टि नहीं है, इस बात से संतुष्टि नहीं है कि हमारे घर में लाइट है कि नहीं। लाइट सबसे पहले चली जाएगी तो व्यक्ति झांक के देखता है, अगर इसकी गई है तब तो लाइट कट गई ऊपर से, अगर इसकी जल रही तो हमारी लाइट को क्या हो गया। व्यक्ति इस बात को देखता है, इस बात को नहीं देखता कि आप लाइट चली गई तो सबकी चली गई होगी, हो सकता है उसके घर में इन्वर्टर है, ये भी तो हो सकता है। पर व्यक्ति एक बार झांक के जरूर देखेगा। क्यों? क्योंकि अपने धर्म से संतुष्टि नहीं है। व्याकरण में एक सूत्र आता है, हमारे पूज्य गुरुदेव भगवान ने पढ़ाया था, संशयात्मा विनिश्चति। मतलब इस काम में कि ये अच्छा होगा कि नहीं होगा, ऐसा होगा कि नहीं होगा, तो कहते हैं संशयात्मा विनिश्चति। संशय करने वाले का जो भी काम कर रहा है उस काम का विनाश निश्चित है। तो हमारा ऐसा मानना है कि अपना अपना धर्म है, अपने अपने धर्म की एक सिद्धि है। अगर हम हिंदू हैं तो हमको मात्र एक ही करना चाहिए कि अगर हमने राम कह दिया तो हमको ऐसा हम काम करें कि रहीम कहने की आवश्यकता ही ना पड़े।
अच्छा, पर्चा वाले बाबाओं की कहें हम बात, गुरुजी कहें उन्हें, संत कहें या कुछ भी कह लें अपने अपने भाव के हिसाब से, ये विद्याएं केवल बुंदेलखंड के मध्य प्रदेश से ही आती हैं। पंडोखर बाबा हैं, वो दतिया से आते हैं, बुंदेलखंड का हिस्सा है। आप हैं, आप सागर ज़िले से आते हैं, वो भी बुंदेलखंड का हिस्सा है। धीरेन्द्र शास्त्री जी हैं, वो छतरपुर से आते हैं, वो भी बुंदेलखंड का हिस्सा है। यूपी बुंदेलखंड में ऐसा कुछ नहीं है, इसके पीछे
अब आ, इस बात को भी हम बिल्कुल गलत कहते हैं कि बुंदेलखंड में ही ये है। जहाँ आप देखेंगे, अभी अपन को जानकारी तो है नहीं, हमारे ऋषि मुनियों ने परंपराओं गत जो तपस्याएं की है वो कहाँ कहाँ की है। बुंदेलखंड की आ, में अहम भूमिका रही है। राम राजा सरकार विराजमान है। झांसी में आप देखें तो राजा महाराजाओं के वहाँ पर आदि आदि किला हैं और राजा महाराजाओं के घर ऋषि मुनि आते थे, जप करते थे, तप करते थे, तो कहीं ना कहीं से उनका रक्त और कहीं ना कहीं से उनकी तपस्या बुंदेलखंड को फलीभूत कहती है। और बुंदेलखंड में कहते हैं भैया घाम लगे न ठंड, जय बुंदेलखंड। तो बुंदेलखंड है ये। और बुंदेलखंड में भैया ऐसा ऐसे ऋषि मुनियों की तपस्या है। अगर राम राम जी के जो सुपुत्र हैं उनको अगर आप देखें तो लवकुश का भगवान का जन्म करीला धाम में हुआ। रणछोड़ धाम में अगर हम इसमें आ जाए महाभारत में तो रणछोड़ में वहाँ पर रणछोड़ धाम है आपके ललितपुर जिला में ही है। जगह जगह, क्योंकि ये साक्षात जगत पिता परमात्मा का यहाँ पर निवास रहा है, ऋषि मुनियों का निवास रहा है, तो कहीं ना कहीं उनका रक्त, उनकी तपस्या का फल बुंदेलखंड को मिल रहा है। और रही बात फिर ये कि अन्य जगह है क्या कोई, तो अन्य जगह भी है, ऐसा नहीं है कि अन्य जगह नहीं है। आप यूपी चले जाएँ, मथुरा चले जाएँ, हमारे गुरु भाई हैं जो अवध सरकार, जो कि अवध सरकार के नाम से दिव्य दरबार लगा रहे हैं, वहाँ पर दिव्य दरबार चल रहा है।
सेम टू सेम,
बिल्कुल बिल्कुल सेम, क्योंकि ऐसा नहीं है कि यूपी में बस, जगह जगह भी है, अगर मात्र देखना पड़ेगा। एक होती है दृष्टि, एक होती है दृष्टात्मक। अगर दृष्टि से देखेंगे तो हमें सत्य दिखेगा, अगर दृष्टात्मक से देखेंगे तो हमें गलत दिखेगा। एक होता है तर्क, एक होता है कुतर्क। तर्क करेंगे कुछ सीखेंगे, कुतर्क करेंगे कुछ नहीं सीखेंगे।
सही बात।
तो ये स्वयं बालाजी सरकार की कृपा है। ये सिद्धि का विषय नहीं है। कोई भी दिव्य दरबार हो, सिद्धि का बिल्कुल विषय नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि अगर ये सिद्धि का विषय होता तो अगर ये सिद्धि का विषय होता तो भैया इस बात को आप जान लीजिए कि सब लोग ना सिद्धि कर लेते। भाई ऐसा कौन नहीं चाहता कि हम सिद्धि ना कर लें, हमें हम भली दरबार न लगाएं, पर ये व्यक्ति तो ये तो चाहता है कम से कम ये हमसे क्या कहेगा और ये हमसे क्या हमारे साथ क्या करने वाला है पता तो चल ही जाएगा। तो ये सिद्धि का विषय नहीं है, ये स्वतः राम जी की कृपा का विषय है। क्योंकि जितना आपका राम नाम का भजन होगा, राम जी महाराज उतना आपके ऊपर कृपा करेंगे।
अच्छा गुरुजी एक चीज़ और बताइए, ये जो नेटवर्क है, जिसको भी, जिसे जो भी कहें इसको हम, कहाँ से आता है, कोई बताता है ईश्वर की कृपा है, कैसे पता चलता है सामने वाले के बारे में, तो ये परमानेंट चौबीसों घंटा ये करंट मिलता है, ये नेटवर्क मिलता है, या सिर्फ दिव्य दरबार के समय?
बहुत अच्छी बात पूछी है आपने, इस बात के लिए धन्यवाद आपके लिए। आ, कहते हैं बालाजी सरकार देखिए परमानेंट साथ में है व्यक्ति के साथ, क्योंकि जो सिद्धि साधक होगा उसके साथ भी है, जो साधक नहीं है उसके साथ भी है परमात्मा, क्योंकि परमात्मा तो सर्वत्र विद्वान है, आत्मा ही परमात्मा है।
दिव्य दरबार में ही पर्चा बनता है, ये बात भी सत्य है। और दिव्य दरबार से उठने के बाद में पर्चा नहीं बनता है, ये पूर्णतः गलत है। अगर स्मरण है, बालाजी सरकार की कृपा है, तो आप दिव्य दरबार में भी पर्चा बना सकते हैं। उठ करके भी अगर कोई वास्तव में परेशान है तो उसका पर्चा आप बना सकते हैं, समस्या उसकी लिख सकते हैं, समाधान उसको लिख सकते हैं, झाड़ा लगा सकते हैं, आराम लग सकता है उसको। लेकिन अब अगर आप ये कहें कि महाराज जी चल रहे हैं, फिर रहे हैं और पर्चा बन जाए, तो चलते फिरते कोई अपने पिता और अपने इष्ट को तो याद करता नहीं है। जब वो कोई व्यक्ति या कष्ट में होगा या फिर वो स्वयं कष्ट में होगा तो अपने इष्ट को बुलाएगा, इष्ट को बुलाएगा, इष्ट समस्या का समाधान करेंगे। तो ये 24 घंटों कृपा रहती है, लेकिन याद व्यक्ति तभी करता है जब व्यक्ति को कोई समस्या के या फिर भगवान के किसी भक्त को समस्या है तो उनको याद करके उसका समाधान कर देते हैं।
अच्छा गुरुजी, आपका कितना अब तक दिव्य दरबार हो गए, कहाँ कहाँ हो चुके हैं?
देखिए, दिव्य दरबार है, ये बालाजी सरकार की दिव्य दरबार कृपा से चलता है, जो कि नाथेश्वर धाम सिद्धपीठ बरौदिया खैरा पथरिया बामन के बीचों बीच स्थित है नाथेश्वर धाम सिद्धपीठ। ये सागर जिला एमपी में पड़ता है, मालथौन तहसील है। और जो नाथेश्वर धाम सिद्धपीठ आश्रम है, वहाँ पर आश्रम जंगल में है और निर्माण कार्य चल रहा है। धीरे धीरे करके वहाँ पर दूर दूर से भक्त आते हैं, जैसे कि हरियाणा, पंजाब, हिंदी, हरियाणा, पंजाब, महाराष्ट्र, दिल्ली, भोपाल, आपके झांसी, ललितपुर, दतिया, दूर दूर से, छतरपुर, दूर दूर से भक्त आते हैं। और मंगलवार को बड़ी भव्य रूप में दिव्य दरबार वहाँ पे लगाया जाता है। ये दिव्य दरबार देखिए पहले काफ़ी टाइम पहले लग लग, लगता है, जगह जगह लगता है। अभी सागर में ही बड़े भव्य रूप में दिव्य दरबार था। उसके पहले हमारा दिव्य दरबार भागवत कथा सागर में ही थी, फिर उसमें दिव्य दरबार था। उसके पहले बीना में था, जो विधायक जी के यहाँ कार्यक्रम हुआ था। उसके पहले आपके यहीं झांसी टहरौली में ही था। उसके पहले फिर झा सतना में दिव्य दरबार था। जगह जगह मतलब ये स्वतः राम जी महाराज हमको याद करते हैं, भक्तों के द्वारा हम पहुँचते हैं। बालाजी सरकार की जितने लोगों की अर्जी लगती है, समस्या का समाधान होता है। ये दरबार पूर्णतः निःशुल्क है, कोई इसका शुल्क नहीं लगता है। दिव्य दरबार पूर्णतः निःशुल्क रहता है। और ये दिव्य दरबार काफ़ी टाइम से लग रहा है, पर अभी मिनिमम दस महीने से कंटिन्यू नाथेश्वर धाम सिद्धपीठ आश्रम पर दिव्य दरबार प्रति मंगलवार को और लगाया जाता है।
महाराज जी एक और सवाल, पंडोखर सरकार हैं, सब लोग जानते हैं, वीडियो मिलियन में देखी जाती है उनकी। धीरेन्द्र शास्त्री जी महाराज Bageshwar Dham वाले, उनकी वीडियो भी मिलियन में देखी जाती है। शायद देश का कोई व्यक्ति ऐसा हो जो ना जानता हो इन लोगों को। लेकिन इसके अलावा जो आप हैं ब्रह्मेश्वर धाम सरकार के कृपा पात्र हैं या अन्य हैं कोई, ऋषि कृष्ण जी हैं एक टीकमगढ़ से, वो भी पर्चा बनाते हैं, लवलेश जी हैं एक शायद, वो भी पर्चा बनाते हैं। ऐसे और छः सात लोग हैं जो मेरे दिमाग में हैं, मैं उनका नाम जानता हूँ। उनमें और आप में, यानी Bageshwar Dham Sarkar के कृपा पात्र और हाथीवान महाराज के कृपा पात्र, उनमें और आप में कितना पर्चा बनाने में अंतर है या कोई अंतर नहीं?
देखिए, ये बालाजी सरकार की कृपा है। हम तो एक बात कहते हैं और पूज्य पंडोखर धाम सरकार भी कहते हैं और अनेक लोग भी कहते हैं, पर्चा अलग विषय है, कृपा अलग विषय है, पर्चा लिखना अलग विषय है। कोई पर्चा दवाई का लिखता है मेडिकल पे बैठ के, कोई पर्चा भैया घर के राशन का लिखता है, कोई पर्चा भैया व्यक्ति आता है दरबार में, उस जो भी उसकी समस्या है वो लिख देता है। पर्चा एक बहुत अलग विषय है, पर्चा बगैर कृपा के बन नहीं सकता है। दवाई का पर्चा तो बीमारी आ गई पर्चा बन जाएगा, घर का राशन खत्म हो गया पर्चा बन जाएगा, पर पर्चा जो स्वतः बालाजी सरकार की कृपा से बनता है, जैसे नाथेश्वर धाम सरकार पर यूट्यूब चैनल है, आप देखेंगे बिफोर टाइम पर्चा लिख के रख लिया, अब कहा तुम जिसको खड़ा करोगे वो उसी का निकलेगा, उसी का निकलेगा। तो क्या एक अगर हम व्यक्ति माने कि माइंड रीडिंग या कोई समस्या, तो ये ऐसे कैसे हो सकता है? वो तो किसी को भी खड़ा कर सकता है। वो व्यक्ति आ, हमने कहा तुम किसको खड़ा करोगे उसका, अगर वो खड़ा करेगा किसी बच्चे को खड़ा कर सकता है दो साल के। अब दो साल के बच्चे को उसने खड़ा कर दिया, अब पर्चे में लिखा है कि लड़का बीमार है, अब लड़का खुद ही दो साल का है तो लड़का बीमार कहाँ से हो गया? तो पर्चा एक अलग विषय है जो कि कृपा के बगैर बनाया जाता है। लेकिन एक बात भी है, पर्चा खड़ा करेंगे तो उसकी औकात नहीं है वो किसी और को खड़ा कर सके।
महाराज जी, इसे आप मेरा कुतर्क ना समझें, मेरे दिमाग में सवाल है। जैसे पर्चा जिसको हम खड़ा कर रहे हैं वही महाराज जी का आदमी निकला, फिर वही खड़ा कर रहा, ये भी हो सकता है, लोग ये भी कहेंगे।
तो दिव्य दरबार में एक ही बात तो कही जाती है, आपको हम जानते तो नहीं हैं, आपको हम पहचानते तो नहीं हैं, आप हमसे मिले तो नहीं हैं, ये पचासों बार कही तो जाती है। और आप, आपकी कोई हमारी सेटिंग तो नहीं है, कोई ऐसा तो नहीं है, और हमने आपसे बोला तो नहीं कि आप इसको खड़ा करेंगे, क्योंकि ये तो स्वतः बालाजी सरकार कृपा करते हैं और बालाजी सरकार कहते हैं भैया जिसको आप खड़ा करोगे उसी का निकलेगा, और व्यक्ति वो किसी और को खड़ा कर नहीं सकता है, क्योंकि एक हज़ार दो चार लोगों में एक सेटिंग हो सकती है, पर वो व्यक्ति अगर आपसे जैसे मान लो हमने आपने कहा जोड़ लिया उसको, महाराज जी से वो मिल गया, मिलने के बाद में भैया ये समय बड़ा बलवान है, कब किसके साथ क्या हो जाए, किसके साथ को कह दे कोई पता नहीं। मान लो बड़ा पचास हज़ार पब्लिक में दिव्य दरबार लगा, पचास हज़ार में वो कह दे महाराज जी कि हमको पचास हज़ार चाहिए, तब तो हम उसी को खड़ा करेंगे, नहीं तो किसी को। महाराज जी का ढपला बोल। एक बार रावण और रावण और राम जी की रामलीला चल रही थी।
हाँ।
राम जी ने धनुष मारा रावण को।
हाँ।
रावण से कहा मर मर।
हम्म। हाँ।
रावण कह रहा है मैं नहीं मरूंगा।
हाँ।
बोले बोला क्यों नहीं मरोगे?
हाँ।
बोले अगली बार के अभी हमारे छः हज़ार रुपये बाकी हैं, पहले वो दो तब मरेंगे। अगर छः हज़ार नहीं दोगे, उसने कहा मैंने रावण युद्ध चलाया है, तुमको मरना है। पर रावण वहाँ से क्या कह रहा है, मर जाऊंगा तो वो छः हज़ार जो पुरानी रामलीला के हैं, जो पहले हमने रामलीला की थी, वो कौन देगा? <laughs> पहले पहले वो दो तब मरूंगा मैं। तो ऐसा खेल कहीं भी हो सकता है, ये खेल वहीं कहीं भी हो सकता है। इसलिए सेटिंग का विषय नहीं है, तो स्वतः कृपा का विषय है। कृपा अगर हो जाए तो सब सत्य है, वरना कुछ नहीं है।
महाराज जी, प्रभु श्री राम को लेकर एक अभी मूवी चर्चाओं में है, आदि पुरुष नाम है, उसके बारे में सुना है कुछ अभी?
अभी हमने कुछ सुना नहीं है, क्योंकि दिव्य दरबार में काफ़ी बिजी रहते हैं, टाइम मिल नहीं पाता है, अभी सुना नहीं है। लेकिन अगर धीरे धीरे करके और कुछ धर्म विरोधी की बात होगी, आगे बात आएगी तो कुछ ना कुछ सुन करके बता सकते हैं।
बहुत चर्चाओं में है ये मूवी, बहुत ज़्यादा।
तो अभी हमको अभी देखिए दिव्य दरबार में कंटिन्यू बिजी हैं, अभी तो हमने कुछ सुना नहीं है। अगर अभी कुछ सुनेंगे और अगर हमारे धर्म के पथ पर और धर्म की अगर विरोधी वाली बात होगी तो उस पर कुछ बोलेंगे भी, क्योंकि अभी तो सुना नहीं है, सुनेंगे तब देखेंगे।
अभी कहाँ आपका दिव्य दरबार लगने वाला है झांसी में, कितने दिन का लगेगा, क्या है?
अभी तीन दिवसीय दिव्य दरबार है, जो कि नाथेश्वर धाम बालाजी सरकार सिद्धपीठ का दिव्य दरबार है। पूर्व में भी आपके झांसी के पास में ही टहरौली में लग चुका है। आप वहीं से टहरौली से पाँच किलोमीटर फरसा गांव है, फरसा फरसा गांव में दिव्य दरबार है। श्री राम महायज्ञ का आयोजन है और वहीं पर जन जन के संयोग से और आप सबके ही संयोग से वहाँ पर दिव्य दरबार लगेगा। राम जी का यज्ञ होगा और जब राम जी महाराज का यज्ञ है, हम तो हमें टाइम, ये टाइम हमारा कहीं और का था, हमको कहीं कहीं और जाना था, पर स्वयं राम जी महाराज का जब यज्ञ है और राम जी हनुमान जी महाराज के इष्ट राम जी हैं, तो हमने कहा अगर राम जी का यज्ञ है तो वहाँ पर अगर हम उपस्थिति नहीं देते हैं तो हमसे बड़ा दुर्भाग्यशाली कोई नहीं होगा, क्योंकि जिसकर सिर पर सीताराम कर फिर क्या करना। तो भैया जब सीताराम जी का यज्ञ है तो हमको जाना बहुत अनिवार्य है, क्योंकि हम हनुमान जी के भक्त हैं, हनुमान जी राम जी के भक्त हैं, इसलिए हम चले आए बड़े ही दिव्य रूप में, जो कि इक्कीस, बाईस, तेईस दिव्य दरबार आपके यहाँ लगेगा टहरौली में। आप पधारिएगा, बालाजी सरकार कृपा करेंगे, हो सकता है आपका भी पर्चा बन जाए। <laughs>
तो ऐसे ये थे हमारे साथ गुरुजी, जिनसे हमने चर्चा की और जानने का प्रयास किया। आगे और भी तमाम साधु संतों से मिलाते रहेंगे जो पर्चा बनाते हैं, क्या कुछ टेक्निक है, कैसे बनाते हैं, और इन्हीं सवालों को लेकर लगातार आपको मिलाते रहेंगे समय समय पर। जैसे हमारे ऊपर कृपा आती जाएगी, मिलने का अवसर मिलेगा, समय मिलेगा तो ज़रूर मिलवाते रहेंगे आपको। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।